नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है शायून आप देख रहे हैं यूनिवास टेक्निकल यूनिवास टेक्निकल पर मैं आज आपको एक बहुत इसी मेथड बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप किसी की फोन में उसके फोन में क्या है उसको चेक कर सकते हैं उसका जो एप लॉक है उसको ब्रेक कियो बगएर मतलब उसके फाइल मेनेजर में क्या है उसको फोन के अंदर क्या है यूजक कर सकते हैं उसका फाइल मेंजर को ब्रेक के वगर यह उपन के बगएर नहीं उस से कुछ पाश्वाट पीन कुछ भी मांगने की जरूरत है नहीं उसके लिए आपको कि इस भी third party application को install करने की ज़रूरत है इसको आप देख सकते हैं आज ये वीडियो खास करके parents को बहुत help करेगा ताकि जो उनके बच्चे होते हैं तो बच्चे को के phone में क्या है यह चेक कर पाना कई बार parents के लिए मुश्किल हो जाता है क्योंकि उन्होंने तर्याक्तर एक जो locks ह है वो लगाए होए होते हैं तो चिंदा करने की कोई बात नहीं है आप इस method का यूज करके बड़े एजिली से चेक कर सकते हैं कि आपके बच्चे के phone में क्या है या किसी के भी phone में क्या है वो आप चेक कर सकते हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिएगा और बाजो में जो ये बैल आइकन है इसे भी दबा दीजिएगा ताकि लिटेस्टिक मारे से लिटेड वीडियो की नौटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा यहां पर आप जो है सभी के फोन में होता है अंडुएट फोन में सभी के फोन में होता है इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर को ओपेंड कर लेना होगा इसको ओपेंड करने से पहले मैं आपको दिखा देना चाहूंगा किसे भूलने बा हूँ टीसी इम में जाँगा यहाँ पे देखिये मेरा एक फोटोग्राफ उसको में ऐख सर्च को लिखिये password file उसके बाद दीजिए colon उसके बाद 3 slash उसके बाद लिखिए SD card लिखे go कीजिए तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से जो है आपके फोन का जो storage है पूरा open हो जाएगा तो जो मेरा photograph था तो वह था basically BCIMA यह वाला folder अब देख सकते हैं यहाँ पे यह वाला folder है तो इसको open कर लेते हैं और वह एकनम लास्ट में था photograph तो यह रहा लास्ट का इसको view करते हैं तो यह देख सकते हैं कि मेरा तो photograph अब वीव हो चुका है और मैं देख सकता हूँ इसके लिए मुझे file manager में भी जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ी तो मैं यहां से ही चेकर सकता हूँ कि मेरे phone के अंदर क्या है तो यह हर एक के phone में काम करेगा दोस्तों बस Google Chrome होना जरूब है मैं और कुछ यहां पर अगर मेरे पास है तो मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ एक सेगंट कौन सा क्या open करूं डॉकरेंट में कुछ नहीं है डाउनलोड में होगा डाउनलोड में है यहां पर चलिए इसको open करते हैं यह देखिए यह भी यहां पर है तो यह डाउनलोड में मिला तो इस तरीके से जो है आप बरही आसानी से हर एक किसी का जो phone पीस इसको जो है ethical way में यूज की जिएगा अने तिकल लोगे में इसको यूज मत कीजिएगा क्योंकि इसके लिए मैं जो है जिमेदार नहीं हूँ मैं बस इसको दिखा लाँ ताकि आप लोग इसको अच्छे काम में यूज कर सके तो आशा करता हूं आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडि है तो आपको यह वीडियो काम में जो है अबदारे विए तो आपको में जोज कर दो कर सकते हो इसके लिए